नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, इससे पहले हमने यानी कि बीसीएन ने Maharashtra Tv 24 नामक चैनल के काले कारनामों का सच आप तक दिखाया था, जिसके सीसीटीवी फुटेज भी हमने उस वीडियो में दिखाया था, जिसमें यह भी दिखाया था कि किस तरीके से Maharashtra Tv 24 के एम्प्लॉय एक केक की दुकान में किस तरीके से मारपीट करते हैं, धमकी देते हैं, एक्सटॉर्शन करते हैं। आज हम जो सच दिखाने वाले हैं उसका भी सीसीटीवी फुटेज के साथ में हम प्रूफ आपको हम दिखाने वाले और सीसीटीवी की सच्चाई तक लेकर आने वाले हैं। जब Maharashtra Tv 24 चैनल के काले कारनामों को बीसीएन ने आप तक लेकर आया, उसके बाद से लगातार उनके मालक रितेश बोरकर द्वारा अलग-अलग तरीके से बीसीएन को यह खबर भिजवाते रहे कि जो न्यूज बीसीएन ने उनके खिलाफ लगाया, उनके चैनल के खिलाफ, उसको निकाल दिया जाए। लेकिन बीसीएन ने उनकी एक ना सुनी। उसके बाद वो क्या करते हैं वो जानना बेहद अहम है। दोस्तों, जैसा कि हमने बताया कि बीसीएन ने उनकी एक ना सुनी, तो 14 जून यानी कि बुधवार को 14 जून को बीसीएन के डायरेक्टर इमरान शेख के मोबाइल पे एक व्हाट्सएप पे एक व्हाट्सएप आता है। उस व्हाट्सएप में उन्हीं के फेसबुक की फ़ोटोज़, उन्हीं के फेसबुक के स्क्रीनशॉट्स उनको भेजा जाता है और मैसेज ये भिजवाया जाता है, संदेश ये आता है कि आप उस न्यूज़ को हटा दीजिए, वरना हम आपके इन्हीं मतलब सोशल मीडिया पे जो फ़ोटो उन्होंने अपने पोस्ट किया है और नॉर्मल फ़ोटोज़ जो सभी करते हैं, उसी फ़ोटोज़ को लेकर के हम कंटेंट बनाएंगे और आपकी बदनामी करेंगे, बीसीएन की बदनामी करेंगे। करता है। अब किसी के फेसबुक की फ़ोटो जो खुद पब्लिक को दिखा रहे हैं अपनी नॉर्मल फ़ोटोज़, वही फ़ोटो अगर भेज के कोई धमकी दे तो मुझे लगता है कि ये सबसे बड़ी उस व्यक्ति की सोच की, बुद्धि की बदनामी होगी। और कहा भी जाता है कि जब नाज मनुष्य पर छाता है पहले विवेक मर जाता है। 15 जून बुधवार को दोपहर लगभग 11-12 बजे के आसपास रितेश बोरकर अपने एक कर्मचारी को बीसीएन कार्यालय भेजते हैं। कार्यालय में आकर के उनके कर्मचारी बीसीएन के कर्मचारियों से बातचीत करते हैं और बातचीत में उनके कर्मचारी ये कहते हैं, इससे पहले जो दोनों पक्ष ने वीडियोस अपलोड किए हैं उसे रिमूव करने की बात करते हैं और इसके बाद वो सेटलमेंट की भी डिमांड करते हैं, और नहीं तो वो बताते हैं कि आज देर रात शाम को यानी कि 15 जून की ही देर रात को बीसीएन के खिलाफ उनके मालक अपने पोर्टल पे एक न्यूज डाल सकते हैं। और दोस्तों, होता भी ठीक वैसा ही है कि जब बीसीएन द्वारा उनके डिमांड को और उनके सेटलमेंट को ध्यान नहीं दिया गया, उनकी बातों को अनसुना कर दिया जाता है, तो Maharashtra Tv 24 15 जून की देर रात को बीसीएन के खिलाफ एक न्यूज़ डालते हैं। यानी कि ऐसा करके रितेश बोरकर अपने ब्लैकमेलर होने की छवि को फिर एक बार अंजाम देते हैं। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि सूरज कितना भी तेज चमक ले वह समुंदर नहीं सुखा सकता है। खैर, देश के चार स्तंभ में से एक स्तंभ होता है, चौथा स्तंभ जिसे कहते हैं वो मीडिया, जिस पर लोग विश्वास करते हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या Maharashtra Tv 24 जैसे जो मीडिया कर्मी है उनके ऊपर में लोग कितना विश्वास करें और कैसे विश्वास करें, अपने आप में एक बड़ा प्रश्न निर्माण होता है। क्योंकि यदि देश का चौथा स्तंभ ही अगर मारपीट करने लगे, एक्सटॉर्शन करने लगे, धमकी देने लगे, अगर इसमें इन्वॉल्व हो जाए तो फिर एक की वजह से सब बदनाम होते हैं। और आखिर ऐसे लोगों के साथ में क्या किया जाए? देश की जनता ऐसे लोगों पे, ऐसे मीडिया पे, Maharashtra Tv 24 जैसे मीडिया पे क्या उन पे भरोसा करना चाहिए? क्या उनको उन्होंने सीरियस लेना चाहिए? अपने आप में एक बड़ा सवाल है। हालांकि किसी की आलोचना करना यह हम नहीं चाहते, लेकिन जो सच है वो आप तक BCN हमेशा लेकर आता रहेगा, आज भी लेकर आया, आने वाले अगले एपिसोड में भी सच लेकर हम आप तक आएंगे। आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे सच दिखाए बिना छुपाए। जय हिंद।